हाई एवरीवन एंड वेलकम बैक टो माई चानल आयाम पूजा और मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं कुछ कंडिशनर्स है कंडिशनर न सिर्फ आपके बालों के लिए मैच की तरह काम करता है बल्कि आप इसे और भी बहुत साएच चीजों में यूज कर सकते हैं इसका प्राइज से वन-ई-टी ओई-फाइफ है तो आए जानते हैं कि आप कंडिशनर को कि पिनी तरीके से यूज कर सक कि आप कैसे अपने किसी भी लोही के समान या अपने फेवेट टूल्स को जंग लगने से कैसे बचा सकते हैं तो अब हम बिल्कुल थोड़ा सा कंडिशनर लेकि जस्ट बिट जंग पे बिल्कुल पतली लेयर लगा देंगे तो बिल्कुल हलका सा अपलाई करके बस इसको अच सब्सक्राइब लेखे अधिशनर कर लेजिए कि अधिया तो इसमें थोड़ा सा कंडिशनर और लगाएंगे लिको थोड़ा सा लगाना है क्या उपकि अधिए अच्छे से क्लीन नहीं हुआ है सायद थोड़ा से लगाने के बाद देख सकते हैं आपकि ऑर्रीडी रिमूव तो हमारे दूसरे हैक से आप जिप ठीक कर सकते हैं, तो इस बैक के जिप थोड़ी सी खराब है, आप देख सकते हैं, मैं इसको बार बार बंद करने की कोशिश कर रहे हूं, बट यह बंद नहीं हो रहा है, अगर मैं इस ज्यादा फोर्स लगाऊंगे तो यह तूट भी जाए तो हम इस पर थोड़ा सा कंडेशनल लेंगे, फिकल थोड़ा सा और थोड़ा सा जिप के पीछे भी लगाएंगे, तो थोड़ा सा नीची लगाना है, तक यह अच्छे से स्मूधली बंद हो जाए, तो अब धीरे-धीरे कोशिश करना है तक यह जिप तूटे ना, तो हमारे तीसरे हैक से हम अपनी क्यूटिकल्स को सॉफ्ट कर सकते हैं, इसके लिए आपको कोई भी महंगी और एक्स्पेंसिफ क्यूटिकल क्रीम यो ओल नहीं लेना है, बस आपको थोड़ा सा कंडेशनल लेना है, बिल्कुल जस बेट, इसे आप अपने नेल्स पे अपलाई करी अच्छे से अच्छे से ताकि आपकी मसाज्ज भी हो जाए, यससे सापके क्यूटिकल सॉफ्ट हो जाए, आपको कंडिशनल को थोड़ी देट तक अच्छे से मसाज करना है, लगबग 1 मिनेट तक अच्छे से मसाज करीए, अब किसी काटिन की बज़त सेžनल को अच्छे से क्वाटन से साफ कर लिजिए अब देख सकते हैं आपके नेल्स और क्यूटिकल दोनों सॉफ्ट और सुन्दर लगने लगे हैं हमारे चौथे हैक से में अपने आई मेकप को रिमूब कर सकते हैं जो कि मैसलर वाटर भी कभी कभी ज्यादा मेकप होने के विज़े से रिमूब नहीं कर पाता है बिल्कुल थोड़ा सा कंडेश्टन लेंगे ज्यादा नहीं लेना है और उसको हलके हाथों से अपने मेकप पे अच्छे से अप्लाई करना है बिल्कुल सर्कुलर मोशन में अच्छे से क्लीन करना है जदा फोर्स नहीं लगाना है आखो पे अच्छे से क्लीन कर लेजिए अच्छे से कौने में भी साफ कर लेजिए तक बिल्कुल भी मेकप लगाना रहें लेख सकते हैं हमारा मेकप कि हमारे पाचवे हैक से हम इस निकालने की कोशिश करेंगे अगर आपके उंग्लियों में कोई अटक जाए उसे कैसे निकालना है कि कभी-कभी ऑई लगाने पे भी नहीं निकल पाती है अब अब आपको अपनी दिन की चारो तरफ लगाना है अब अच्छे से अब हम जी रिंग को निकालने की कोशिश करेंगे अब अल्कुल हल्किक जदा फोर्स नहीं लगाना है बस थोड़ा थोड़ा इसको रिमूब करेंगी कोशिश करना है और देखें हमारी रिंग अच्छे से रिमूब हो चुकिए अब देखें मेरे हातों पर निशान भी पढ़ गया मेरे इंगली पर अब रिंग असानी से निकल गई है कि अब अब कि अब कि अब कि अब